jai Sri Krishna. swagat है आप सभी का मेरे HSBhardwaj YouTube channel पर। मैं hariom Sharma आपको कुछ जानकारी दे रहा हूं। तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बगल में बेल आइकन बटन को प्रेस कर दें। ekadashivrat वाले दिन 3 पूजाओं का बड़ा महत्व है। जो लोग एकादशी व्रत करते हैं उनको ये 3 पूजा अवश्य करनी चाहिए। अगर आप ये 3 पूजा करते हैं तो आपकी समस्त मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं और यह 3 पूजा करने से भगवान विष्णु अति प्रसन्न होते हैं। अगर आप ये 3 पूजा करते हैं तो जो आप मांगोगे, जो आपके मन में इच्छा होगी, वह इच्छा आपकी जल्दी पूरी हो जाएगी। सबसे पहला है, अगर आप एकादशी का व्रत करते हैं या ना करते हैं, एकादशी का व्रत करते हैं या ना करते हैं, फिर भी आप 3 पूजा जरूर करें। सबसे पहला, भगवान विष्णु के इष्ट भगवान शिव की पूजा, क्योंकि भगवान राम ने प्रत्येक कार्य शुरू करने से पहले भगवान शिव की पूजा की थी। भगवान कृष्ण ने भी अर्जुन को शिव की पूजा का वरदान दिया था कि मैं तुम्हें वरदान देता हूं कि भगवान शिव तुम्हारे ऊपर जरूर कृपा करेंगे, और उनको मार्ग भी बताया था कि हे अर्जुन, अगर तुम्हें प्रत्येक कार्य में कामयाब होना है, विजय चाहिए, तो भगवान महाकाल की शरण में जाइए। इसलिए जो लोग भगवान विष्णु और भगवान शिव में अंतर समझते हैं, उनकी की गई पूजा निष्फल हो जाती है। शिवद्रोही मम भक्त कहावा, वह नर मोहि सपने नहीं भावा। चौपाई आती है कि जो लोग शिव जी के उपासक होते हैं, अगर वह भगवान विष्णु के द्वेष करने वाले हैं तो भगवान शिव उनको पसंद नहीं करते, और जो भगवान विष्णु के भक्त हैं, भगवान शिव से द्वेष रखते हैं, तो भगवान उनको स्वीकार नहीं करते। इसलिए भगवान शिव की पूजा अवश्य करनी चाहिए। नंबर 2, Gau mata ki Seva। शास्त्रों के हिसाब से Gau mata ki Seva का बड़ा महत्व है। जो लोग एकादशी का व्रत करते हैं या कोई भी व्रत करते हैं और Gau mata ki Seva करते हैं, तो दोस्तों आप जो मांगोगे माता कामधेनु वही मनोकामना आपकी पूरी करेंगे। और आप ये करके भी देखें।
अगर आप एकादशी वाले दिन भगवान शिव की, शिव की सोमवार को पूजा तो होती होती है, वो तो सभी लोग करते हैं, लेकिन एकादशी वाले दिन भगवान विष्णु की पूजा से पहले सुबह के समय भगवान शिव की पूजा करिए, आपको मन चाहा वरदान मिलेगा। Gau mata ki Seva, एकादशी वाले दिन Gau mata ki Seva करते हैं तो जो मांगोगे वही मिलेगा। और नंबर 3, तुलसी माता की पूजा। जी हाँ दोस्तों, अगर आप एकादशी वाले दिन Gau mata ki Seva और तुलसी माता की सेवा, तुलसी माता की सेवा का मतलब है जहाँ पर तुलसी है वहाँ पर आप उस स्थान को साफ करिए, वहाँ पर पानी से धोइए, उसके बाद में वहाँ पर स्वास्तिक चिन्ह बनाइए और वहाँ पर घी का, शुद्ध घी का दीपक जला दीजिए। पा-, कहते हैं कि माता तुलसी के दर्शन मात्र से, स्पर्श मात्र से इंसान पवित्र हो जाता है, सारे पाप नष्ट हो जाते हैं। तो वहाँ पर देसी घी का शुद्ध दीपक जलाइए, आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। और यह आप नियम बना लीजिए, ये मैं खुद कराता हूँ और खुद मैंने अनुभव देखा है। काफ़ी ऐसे लोग हैं जिन्होंने यह पूजा की है, आज भगवान की कृपा से उनके यहाँ किसी भी प्रकार का दुख नहीं है, हर प्रकार की जो है मनोकामना पूरी होती है। और माता तुलसी की पूजा करने से शरीर में जो रोग हैं वो भागते हैं, शरीर में तेज आता है और लक्ष्मी जी का वास घर के अंदर होता है। जिस घर में तुलसी माता की पूजा होती है उस घर में माता लक्ष्मी का वास निश्चित रूप से होता है। तो ये सारे कार्य करें और ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का ज़्यादा से ज़्यादा पाठ करते रहें जिस दिन आपने एकादशी का व्रत रखा है। तो ये का सारे कार्य करें, आपको अवश्य लाभ होगा। तो मुझे उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ओम नमः शिवाय।